नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit Astrologer. जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु और ज्योतिष से जुड़े समस्त प्रकार के जो सामग्रियां रहती हैं, श्री यंत्र, कुबेर यंत्र, रत्न, स्टोन, ये सारी चीज़ें जो हमारे कार्यालय से आप ले सकते हैं, उपलब्ध रहती हैं। और इसके साथ जो है प्राण प्रतिष्ठित पूजित जो श्री यंत्र रहता है, जिसको घर में रखने से धन समृद्धि की वृद्धि होती है और इसके साथ जो है महात्रिपुर सुंदरी की पूजन इससे की जाती है, तो यह श्री यंत्र भी आप प्राण प्रतिष्ठित हमारे कार्यालय से प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। आज हम बात करेंगे 12 अप्रैल से जो है गुरुदेव बृहस्पति अपनी मीन राशि में प्रवेश करने वाले हैं और ये एक वर्ष तक जो है अपनी राशि में रहेंगे, तो किसका इनका क्या प्रभाव राशियों पर पड़ेगा। तो यहाँ केवल मैं उन राशियों के बारे में बतला रही हूँ जिनको कि विशेष लाभ होने वाला है। तो ये चार राशियों के लिए विशेष सौगात लेकर आ रहे हैं। तो ये कौन सी राशियाँ हैं, इनके बारे में आप जानने के ज़रूर इच्छुक होंगे। जी हाँ दोस्तों, तो अब हम देखते हैं, सबसे पहले आती है आपकी मेष राशि। तो मैं सॉरी सबसे पहले आती है जो आपकी लकी राशि जो आ रही है गुरुदेव के कारण वह पड़ रही है, क्योंकि गुरुदेव बृहस्पति जो हैं ज्ञान के कारक हैं, धन के कारक हैं, सुख समृद्धि के कारक हैं और सारी इच्छाओं को पूरा करने के लिए बृहस्पति यदि आपकी कुंडली में मजबूत हैं तो ये आपको हमेशा सुख संपत्ति, धन संपदा से युक्त रखते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखते हैं कि किस किस राशि वालों के लिए जो बृहस्पति गुरुदेव हैं वह शुभ फल ला रहे हैं। तो सबसे पहली राशि आती है आपकी कन्या राशि। तो कन्या राशि वालों के लिए जो है इस वर्ष गुरुदेव बृहस्पति क्योंकि सप्तम भाव में गोचर करेंगे तो यह विद्या का, यह भाव जो रहता है आपका कार्य, व्यापार, सौदा, समझौता और विवाह से संबंधित भाव रहता है। तो जब इस भाव में इनका गोचर हो रहा है तो निश्चित ही आपको इनसे संबंधित सुख सुविधाओं की वृद्धि होगी। गुरुदेव बृहस्पति सप्तम भाव पे बैठ कर के लाभ यानी अपनी कर्क राशि को देख रहे हैं। ऐसे में आपको नौकरी, कार्य, व्यापार के क्षेत्र में विशेष सफलता की प्राप्ति होगी और इसके साथ पराक्रम को देख रहे हैं तो ये आपको पराक्रम को भी बढ़ाएगा। यदि आप किसी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में जो है तैयारी कर रहे हैं या प्रयास कर रहे हैं तो इस वर्ष आपको सफलता के योग बन सकते हैं। अगली राशि आती है आपकी वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है गुरुदेव बृहस्पति पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं और जब भी बृहस्पति पंचम में गोचर करते हैं तो पुत्र संतान के योग भी बना देते हैं, या जिनके यहाँ संतान नहीं रहती संतान के योग बनते हैं। और इसके साथ जो है शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा, इन सारी चीज़ों से भी लाभ के योग बनते हैं जो अचानक भविष्य के व्यापार रहते हैं, लेकिन लाभ का योग बहुत अच्छा बनाते हैं।
बृहस्पति की दृष्टि भाग्य पे पड़ रही है तो भाग्य पे पड़ने के कारण जो है आपकी भाग्य वृद्धि होगी, तीर्थ तीर्थ यात्राओं के जो है योग बनेंगे और इसके साथ लग्न को देखने से आपका शारीरिक स्वास्थ्य भी बढ़िया रहेगा। तो कुल मिलाकर के वृश्चिक राशि वालों के लिए भी गुरुदेव बृहस्पति जो हैं अति शुभ फल लेकर आ रहे हैं। अगली राशि आती है आपकी धनु राशि। तो धनु राशि वालों के लिए क्योंकि चतुर्थ भाव में गुरु का गोचर हो रहा है तो जब भी चतुर्थ में गुरु आते हैं तो भूमि, वाहन, भवन इनसे संबंधित किसी न किसी प्रकार के कार्य के और लाभ के योग बनाते हैं, या आपके जो काम रुके होंगे वह पूरे होने की जो है संभावना बनेगी, आपके कर्म क्षेत्र की वृद्धि होगी। यदि आप किसी बाहरी संपर्क से संबंध रखते हैं या बाहरी कार्य से संपर्क रखते हैं तो ऐसे में बाहरी क्षेत्रों से भी आपको लाभ के योग बनेंगे। इसके साथ जो है बृहस्पति का जो है अष्टम भाव पे प्रभाव पड़ रहा है तो गुप्त तरीकों से भी आपको संपत्ति या धन या किसी प्रकार के लाभ के गुप्त योजनाओं से भी आपको लाभ के योग बनेंगे। तो इस प्रकार से जो है धनु राशि वालों के लिए भी गुरुदेव बृहस्पति जो है शुभ समाचार लेकर के आ रहे हैं। अगली राशि आती है आपकी कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वालों के लिए जो बृहस्पति हैं द्वितीय भाव के कारक हैं। तो द्वितीय भाव जो रहता है मीन राशि, स्वयं गुरुदेव जब धन स्थान पर बैठे हैं तो आपको धन के मामले में बहुत ही ज़्यादा जो है आपको सफलता मिलने वाली है। रुका हुआ धन आपको मिलने वाला है या किसी कार्य व्यापार के क्षेत्र में आप अपना पैसा लगाने वाले हैं तो उनमें भी आपको सफलता मिलेगी और अधिक से अधिक आपको धन लाभ के योग बनेंगे। इसके साथ बृहस्पति की जो दृष्टि अष्टम पे पड़ रही है तो गुप्त योजनाओं से, गुप्त तरीकों से जो है आपको लाभ के योग बनेंगे। और इसके साथ ही अष्ट छठवें भाव पर जो है गुरुदेव की दृष्टि पड़ रही है तो ऐसा करने से जो है ऋण रोग और शत्रुओं से आपको मुक्ति मिलेगी। और गुरुदेव बृहस्पति की जो दसम भाव पे दृष्टि है तो जी आपके कार्य, व्यापार, नौकरी इन सब में आपको जो है बहुत अधिक सफलता देगी। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो गुरुदेव बृहस्पति का गोचर हो रहा है तो ये चार राशियां हैं, इनको विशेष शुभ फल ये प्रदान करेंगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अपने जीवन से जुड़ी जो समस्याएं रहती हैं उसके लिए आप हमारे कार्यालय के नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ शेयर मार्केट के लिए भी कॉल कर सकते हैं, जिसमें आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil आदि का जो है वीकली, मंथली, दैनिक प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे।